हल्ला इब्रीबन आई होप आप से भी अच्छे होंगे यार तो मैं भी ठीक हूँ तो जैसे कि अपने थमलीक कंतर देख लिया होगा कि आज किस वीडियो के अंदर यार हम बात करेंगे कि जो लोग न्यू डेली, NCR से देख रहे हैं उनके लिए एक रैपीड ट्रेन का प्रोजेक्ट आ रहा है तो कौन कौन से सीटी है NCR के गुरू गावी साइट मैं पूरा डीटेल में इस वीडियो के अंदर आप से सेर करूँगा तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप से से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि मेरे चैनल पे नहीं आयो सब्सक्राइब बटन जरूत बादेना वीडियो से लेगियो लाइक जरू करना और इसको शेर जरू करना है ताकि ज्यादे से ज्यादा लोगों को पता चल सके और जो लोग चैनल पे नहीं आये हैं उनको मैं बता देता हूँ कि मैं अपना एयरपोर्ट प्रोपर्टी डव कि माग अपने मोबाल स्क्रींग के उपर तो जो न्यू डैली से और एंसी वार वाले जो लोग देख रहे हैं उनके लिए काफी अच्छी अपडेट है तो कौनसी के अपडेट है मैं अपने गयरली उपन करता हूँ यहां पे लेके चलता हूँ तो यहां पे देखिए दिल सित्धर मिलेगी रैपिट रियल की सुविदाय यहां यहां पे देखिए गूराम, दिली एंसी अर के सहरों खास कर गूरूगराम, रेवारी और अलवर के बीच पबलिक ट्रांस्पूर्ट सिस्टम का नया विकल्प मिलने वाला है रैपिट ट्रेन ट्रांजिस्ट सिस्टम से सहाजापूर निम्राणा बहरोड खड का निर्मान जल्द ही शुरू होगा इस सैंक्षन पर शेमी हाई स्पीड ट्रेन गुडुगाम माने सर पंच गाउं बिलासपूर धारूडा बावल सहजपूर निम्राणा और बहरोड जैसे परमुख उद्योगिक छेतरों के बीच बड़ी संख्या में सरमिकों को आगवन की सुधा परदान करेगा तो यहां पर उनको परदान करेगा एक तरह से यह है ट्रेन इस इस इलाके के लिए दिल्ली मेट्रो का विकल्प बनेगी यानि जो इनको लाकों में है नई वेकली जो ट्रेन वो चलाई जाएगी और यह एक तरह का जो मारे दिल्ली के अंदर मेट्रो ट्रेन होती है वो है एक सो साथ किलोमेटर लंबे दिली गुरुग्राम स Miss Albina complex RICT कोरीडौर के लिए प्री construction का काम शुरू हो गया है तो जो अपने कोरीडौर व vagina बनना है इसका भी जो काम है वो प्री construction का काम स्टार्ट हो गया है यह आप देखिए अब ये तीन चरणों में जो वो लागू होएगा यहाँ पे देखे दिली गुडगाउं SNB कोरिडोर को तीन चरणों में पूरा करने की योज़ रहे हैं पहले चरण में दिली गुडगाउं SNB अर्बन कॉंपलेक्स का निर्मान किया जाएगा दूसरे चरण में SNB अर्बन कॉंपलेक्स से सोतानाल नाला तक और तीसरे चरण में इसे अलवर तक बढ़ाया जाएगा फिलाल इसके पाइप लोड टेस्टिंग का काम शुरू हो गया है तो जो पाइप लोड टेस्टिंग का काम हो शुरू हो गया है अब यहां देगे अपरेल 2025 तक चालू होने की है उमीद बताया जा रहा है कि पहले फेज दिसंबर 2024 तक पूरा हो सकता है यानि पहले फेज में जह हो 2024 तब यह कंप्लीट हो सकता है इस सेंक्षन से भी अपरेल 2025 तक चालू होने की उमीद है पहले फेज में कुछ सोड़ा स्टेशनों का निर्मान किया जाएगा इसमें से 11 एलिवेटी स्टेशन होंगे जब कि 5 अंडर ग्राउंड होंगे और इसमें गुरुगाम कि सीमा से भी तरकुल 4 स्टेशन जो होंगे अब जो हमारे केंदर मंतरी हैं उन्होंने भी एक बात बताईए कि राव इंदरजीत सिंग स्थानिय सांसत और केंदर मंतरी ने बताए कि RRTS दिली NCR कि सारवाजनिक परिवान देश्ता के लिए भाजबा सरकार की महत्यवकान सी योजना है दिली गुरुगाउं अलवर खंड में निर्मान के बाद राजे के परमुक द्योगिक छेतर जैसे माने सर आई एम्टी धारूडा बावल रेवाडी और के साथ साथ गुरुगराम सिधे राजिस्थान और उतर परदे से जुड़ जाएंगे हजारों यांतनियों कावाई जाई में असानी होगी इसका काम तैसमें पर पूरा होने की जवब वो उमीद बताई जा रही है तो यह काफी अच्छी बात है जो लोग न्यू डैली एंसियार से देख रहे हैं तो उनके लिए जो यह नई ट्रेन वेकली ट्रेन है वो आपको रेपीड ट्रेन की सुधा आपको जुरूर मिलेगी और जो में में मैंने बता दी बाकी मां भी आपको आउटर में बिलता हूं और आगे डिस्केस करता हूं आई होप आपने जो है वो अपनी अपडेट वगेरा देख ली होगी जो न्यू डैली के एंसियार के लोग है जैसे गुड़गाउं रिवाडी धारोड़ा और इस साइड जो है वो नई जो रेपीड रेल की सुधा होगी और जो वो ट्रेन बनेगी वो अपना मेट्रों को कॉम्पीट करेगी यानि उसकी पास्व से जोड़ देगी उसको आगे तक तो यह प्रोजेक्ट की उमीद तो मैंने बता दी कि इतनी तरह 2015 तक स्टार्ट होनी की उमीद है और यह तीन चरणों में होगा फर्स्ट फेज में 2020 तक कंप्लीट होनी की उमीद है बाकी दो और इ तो नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जया हिंद